ओम शांति। आज तो हम सब गुरु पूर्णिमा के दिन बाबा के बहुत मीठे मीठे महावाक्य सुन रहे थे और सचमुच कितनी बाबा ने प्यार से सब बच्चों को मुबारक दी, केवल विदेशियों को नहीं सबको दी। और नंबर वन आने के लिए, वन जन्म में आने के लिए, सतयुग में आने के लिए चारों सब्जेक्ट की क्या गहराई है, ज्ञान मूर्त, गुण मूर्त, याद मूर्त, कितना प्यार से बाबा ने बहुत कुछ शिक्षाओं से सजाया है। कितने हम सब भाग्यवान आत्माएं हैं जो संगम युग पर बाबा हम सब की अपने तीनों स्वरूपों से कितनी अच्छी पालना कर रहे हैं। बाप रूप से बच्चा बनाया, गोद बिठाया, योग्य बनाया और शिक्षक के रूप से इतनी सुंदर सुंदर मीठी मीठी शिक्षाओं से सजाया और स्वयं सतगुरु बनकर के हम सबको गति सदगति के लिए इतनी श्रेष्ठ मत, एक एक बात की राय दे करके कितना आगे बढ़ा रहे हैं। हम सब कितने भाग्यवान आत्माएं हैं जो सतगुरु की दरबार को हम सब ने देखा है। देखा है सभी ने सतगुरु की दरबार। एक सतगुरु की दरबार है ब्रह्मा बाबा की भ्रकुटी। कई बार बाबा कहता ना ये सतगुरु की दरबार है। और फिर दूसरी दरबार तो हम सब ने देखी है गुलजार दादी के अंदर जब बाबा आए वो भी सतगुरु की दरबार। तो ऐसी सतगुरु की दरबार में हम सब अनुभव किया है, उनकी पालना ली है। अब बाबा कहता है जो बहुत पालना लेते हैं उनको दक्षिणा भी देनी पड़ती है। तो हम सब क्या दक्षिणा देंगे? हमें तो याद आया कि भक्ति मार्ग में महाभारत के अंदर द्रोणाचार्य जो अर्जुन के गुरु थे, उनको धनुष बाण की विद्या देते देते देखा कि एक व्यक्ति भील जो था वो उनसे दक्षिणा दीक्षा लेना चाहता था, लेकिन उन्होंने कहा कि हम इसको कैसे देंगे, ये तो राजाओं के घराने के लिए शिक्षाएं हैं, दीक्षा है। तो उन्होंने उसको नहीं दिया, लेकिन उसकी बहुत भावना थी गुरु के अंदर। तो उसने गुरु की मूर्ति रख कर के उसकी श्रद्धा से, प्यार से, बहुत भावना से पूजा पाठ करते हुए और उसने तीर चलाने में नंबर वन ले लिया। जब देखा ये तो अर्जुन से भी आगे चला गया है, तो खुद द्रोणाचार्य उनसे गुरु दक्षिणा लेने के लिए गए कि गुरु दक्षिणा तुम दे दे, क्या देगा गुरु दक्षिणा में? तो कहा जो आप कहेंगे वो दे देंगे।
तो उसमें तो दिखाता है उसका अंगूठा ले लिया। अंगूठा ले लिया तो वो कैसे तीर चलाएगा आगे के लिए? तो ये तो एक कहानी बनाई है, ऐसा तो हो भी नहीं सकता है कि कोई अपना अंगूठा काट करके गुरु को दे दे और गुरु ऐसा कैसे करा सकता है। हमारे सतगुरु बाबा ने भी हम सबसे अंगूठा ही लिया है, हाँ? दिया है सभी ने अंगूठा, सबने ज़रूर दिया होगा। अंगूठा माना दृढ़ संकल्प। तो आज के दिन हम सब ऐसे दृढ़ संकल्प करें, वो दक्षिणा है। दक्षिणा की कई बातें मेरे सामने आई। गुरुओं की दक्षिणा की बात जब आती है, क्योंकि आप लोगों ने तो गुरु किए हैं, किए होंगे, कईयों ने किए होंगे, हम लोगों ने तो कभी लौकिक में गुरु नहीं किया, हमको तो डायरेक्ट सतगुरु ही मिल गए। लेकिन कई बाबा के बच्चे हैं जिन्होंने गुरुओं की बहुत पालना ली है, गुरुओं के पास सत्संग किए हैं, तो उनके पास तो बहुत भावना रही है। उस गुरु को छोड़ना भी बहुत मुश्किल होता है, कहते हैं श्राप न दे दे, ऐसा न हो जाए, डरते हैं कई बाबा के बच्चे भी। लेकिन बाबा ने हम सबको जब सतगुरु के रूप में मिला तो सतगुरु के रूप में मिल कर के सारे राज सुना दिए, सारे रहस्य सुना दिए। तो हम सब जानते हैं कि गुरुओं को दक्षिणा तो हमेशा देनी ही पड़ती है। एक कहानी मैं आपको सुनाता हूँ मधुबन घर की। जब पहले पहले मधुबन में संत सम्मेलन रखा गया तो उन संत सम्मेलन में हरिद्वार से बहुत बड़े बड़े गुरु मंडलेश्वरों को आमंत्रित किया गया था। मैं समझता हूँ चालीस पचास वहाँ के, कुछ बनारस के गुरु लोग आए, मंडलेश्वर आए थे। तो उनकी खातरी कैसे किया जाए, उनको संतुष्ट किया कैसे किया जाए, उसकी हम लोगों की कई बार मीटिंग हुई। और उसकी हैंडलिंग तो हमारे जगदीश भाई कर रहे थे, लेकिन साथ साथ प्रेम बहन जी जो देहरादून की हरिद्वार की इंचार्ज थी, जो गुरुओं को ला रही थी, जो उनकी सेवा करती थी, उनसे पूछा गया कि वो कभी यहाँ आएँ बाबा के घर में तो उनकी कैसे सेवा, उनकी कैसे खातरी की जाए, आप उनके लिए गाइड करो। तो उन्होंने तीन चार बातें गाइड की, मुझे वो याद आई कि उनके लिए कहा कि देसी घी का भोजन बनना चाहिए और भोजन वो टेबल कुर्सी पर नहीं करेंगे, पट में करेंगे और पट के अंदर ऐसी दरी बिछाएं, ऐसी चटाई बिछाएं और साथ साथ उनके सामने एक बहुत भोजन रखने के लिए जैसे वो छोटा सा तिपाई जैसा होता है ऐसा रखें। लेकिन कोई भी चप्पल पहन करके न भंडारे में दिखाई दे, ना अंदर आए, कहीं दिखाई न दे। बहुत सारे नियम थे, बहुत सारी बातें थीं, उन गुरुओं को संतुष्ट करके उनकी आशीर्वाद लेने की बात थी।
क्योंकि सब खुश होंगे बाबा के घर में आएंगे। और साकार में तो आप सबने सुना ही है कि बाबा का अपने गुरु से बहुत प्यार था और गुरु की श्रद्धा ऐसी थी, कहते थे गुरु का बुलावा तो काल का बुलावा है। इतनी भावना थी गुरुओं में बाबा की लौकिक में। और जब किसी गुरु से कोई उनको प्राप्ति नहीं होती, कोई लगता था ये इससे बड़ा गुरु, इससे अच्छा सिद्धि वाला है, तो बाबा गुरु परिवर्तन भी करते रहे। बारह गुरु के बाबा ने लौकिक जीवन में। और लास्ट में भी जब शिव बाबा की प्रवेशता होनी थी, तभी भी गुरु का ही सत्संग चल रहा था बाबा के घर में। और गुरु के सत्संग में बैठे बैठे अचानक जब उठ गए, तब उनके परिवार वालों को, उनकी युगल को, उनकी बहू को संकल्प आया कि ये आज क्या हुआ है, बाबा को ज़रूर कुछ हुआ है, नहीं तो कभी भी वो गुरु की सभा से नहीं उठते थे, क्योंकि वो आदर माना जाता है, नहीं तो कहेंगे गुरु की सभा उठा माना उनका अनादर हो गया। तो जब बाबा उठ करके गए सत्संग से, तो उनकी बहू ने देखा, ब्रज ब्रजेंद्रा दादी ने, कि ये क्यों उठे हैं, तो शायद तबीयत ठीक नहीं होगी। तो जब देखा जा कर के कमरे के अंदर, तो वहाँ तो अलग ही दृश्य था। बाबा ऐसे बैठ गए ध्यान मुद्रा में और शिव बाबा की प्रवेशता हुई और वो समय, वो दृश्य, तो उसका वर्णन तो आप सबने सुना होगा, कैसे शिव बाबा ब्रह्मा बाबा में प्रवेश हुए, सतगुरु का अवतरण हो गया इस दरबार के अंदर। तो गुरु की दरबार से सतगुरु की दरबार खुल गई। तो दादी ने जब इन संतों को बुलाया तो वहाँ से यही एक राय आई कि इनको दक्षिणा जरूर देनी पड़ेगी। अब दक्षिणा में दादी ने तो बड़े अच्छे अच्छे कंबल मंगाए थे, उनके लिए फल के टोकरे बनवाए थे कि ये हम सब देंगे। तो वहाँ से बहनों ने कहा कि वो लोग कहते हैं दक्षिणा माना लिफाफा मिलना चाहिए, अगर ये लिफाफा नहीं दोगे तो उनके मुख से आशीर्वाद नहीं निकलेगी। सौगातें कितनी भी दे दो, लेकिन पैसे का लिफाफा ज़रूर होना चाहिए। तो दादी कहे हमारा दान का पैसा है, यज्ञ के अंदर लोग दान करते हैं और दान का पैसा हम दान में कैसे दे सकते हैं। बड़ी सारी हमारी मीटिंग के अंदर डिबेट चली थी। फिर जगदीश भाई ने युक्ति निकाली कि एक प्रवृत्ति वाला भाई था, उसको कहा कि तुम अपनी तरफ से एक एक लिफाफा बना दो इनके लिए। तो उसने लिफाफा बनाया और वो दिया गया उनको, तो वो बहुत खुश हो गए कि इतना हमारी संस्था में हमारा इतना स्वागत हुआ। लास्ट में हर एक संत जब विदाई ले रहा था शांति स्तंभ से, तो हर एक की आंखों में आंसू थे, जैसे कोई परिवार से बिछुड़ के जाता हो। ऐसा दृश्य वंडरफुल वो हम लोगों ने देखा। तो गुरुओं को दक्षिणा तो ज़रूर चाहिए, बिना दक्षिणा के वो प्रसन्न नहीं होते। लेकिन हमारा सतगुरु तो न्यारा निराला है, कहता मैं तुम्हारा ये पैसा लेकर के क्या करूँगा, ये धन संपत्ति मैं क्या करूँगा, मुझे थोड़ी यहाँ महल बनाने हैं, मैं तो निराकार हूँ, मैं तो आप बच्चों की गति सदगति करने के लिए आया हूँ। लेकिन है बड़ा चतुर, सब कुछ लेकर के कहता मैं कुछ नहीं लेता। तो हम सबसे तो बाबा ने सब कुछ ले लिया है, तन मन धन सब तेरा कर दिया है ना। तो बाबा को हम सबने सब कुछ समर्पित कर दिया, कुछ भी नहीं रखा। अब जब कुछ है ही नहीं तो क्या देंगे? लेकिन फिर भी बाबा कहता दक्षिणा तो देनी पड़ेगी। तो सभी ध्यान देना, हम लोगों ने कौन सी दक्षिणा दी है। तो सबसे पहले अंगूठे वाली दक्षिणा तो देना ही है, वो है दृढ़ संकल्प। ऐसे संकल्प करो जिसको माया हिला भी ना सके। तो ऐसी सच्ची दक्षिणा जिसमें एक संकल्प हर एक ये करे, बाबा तेरी आज्ञा, कहते हैं सतगुरु की आज्ञा सिर माथे मानी माथे, सिंधी में कहते हैं मानी माथे, यानी सिर के ऊपर जैसे सतगुरु ने जो आज्ञा की है उसको मुझे स्वीकार करना है, मानना है। तो उसकी पहली आज्ञा क्या है? चाहे समर्पित हो चाहे प्रवृत्ति में रह रहे हो, उस सब के लिए एक ही आज्ञा की है, पवित्र बनो और योगी बनो। इस सतगुरु की आज्ञा को बहुत दृढ़ता के साथ हर एक जब पालन करता है तो उसको दक्षिणा मिल जाती है, क्योंकि सतगुरु आया है हर बच्चे को सदगति देने के लिए। और सदगति का जब अर्थ आता है तो कलयुग में दुर्गति है और सतयुग में सदगति है। गति और सदगति ये दो शब्द बाबा प्रयोग करता है। गति माना मुक्ति, और वो मुक्ति तो सबको मिलनी है, होलसेल सारी आत्माओं को मुक्ति धाम में जाना है। लेकिन जो संगम युग पर बाबा के बच्चे बनते हैं, जो सतगुरु की श्रीमत को बहुत प्यार से और दृढ़ता से पालन करते हैं, उनको सदगति मिलती है। और सदगति माना स्वर्ग, सतयुग। जो आज बाबा ने कहा ना, नंबर वन सतयुग का राज्य उनको लेना है। नंबर वन में आए, नंबर टू और नंबर थ्री में ना आए। तो ऐसे सतगति के लिए हम सबको क्या करना पड़ेगा? अब उसके लिए सतयुग की थोड़ी सी विशेषताएं आप सब सामने रखना। मैं आपको पांच सात विशेषताएं सुना देता हूँ। सतयुग के लिए कहते हैं एक धर्म, एक राज्य, एक भाषा, धर्म और सत्ता एक के हाथ में। ऐसी एकता वाली दुनिया जहाँ सब एक मत हैं, एक ही धर्म है। एक धर्म माना एक जैसी धारणाएं हैं, तो संगम युग पर जब हम सब एक धर्म को अपना लेते हैं, सभी आत्माएँ पवित्र जीवन जीना सीख जाती हैं, धारणाओं मूर्त बन जाती हैं, तो सतयुग के अंदर वो जा सकती हैं। तो परमात्मा कहते हैं हम सबको पहले ये दृढ़ता का संकल्प करो कि हम दिव्य गुणों की धारणा मूर्त बन करके रहेंगे। जो आज बाबा कह रहे थे कि दिव्य गुणों के अंदर सर्व गुण चाहिए, सर्व कलाएं चाहिए, सर्व शक्तियां चाहिए, संपूर्ण निर्विकारिता चाहिए। तो ऐसे बाबा की मुरलियाँ हम जब सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो ऐसे लगता है कि बाबा जो सत धर्म की स्थापना कर रहा है उसके अंदर हर एक की ऊंची धारणाएं चाहिए और साथ साथ एक राज्य, और वो राज्य एक आत्मा का अपनी कर्मेंद्रियों पर संपूर्ण राज्य हो। वो सबसे बड़ा राज्य है कि हम सब अपने आप पर राज्य करना सीखें। तो सभी देखना क्या हमारा एक राज्य अपने ऊपर है या दूसरी का। कभी माया का राज्य आ जाता है, कभी मन का राज्य चलने लगता है, कभी बुद्धि अपना राज्य चलाने लगती है, कर्मेंद्रियां भी कभी-कभी राज्य चलाने लगती हैं। तो हम सब अगर इस समय स्वराज्य अधिकारी बन जाते हैं, आत्मा राजा बन करके कर्मेंद्रियों से कर्म कराए, तो ये संकल्प दृढ़ता से लेना कि हम सब एक धर्म और एक राज्य वाली आत्माएं हैं। और एक दिव्य अलौकिक भाषा है हमारी रूहानियत की भाषा, जिसके अंदर जरा भी देह विमान दिखाई न दे। रूहानियत की भाषा, नैनों की भाषा, बहुत स्नेह की भाषा जो बाबा ने हमें सिखाई है, अलौकिक भाषाएं। मुख की भाषा तो कोई समझेगा, कोई नहीं समझेगा, कोई हिंदी बोलेगा, कोई गुजराती, कोई मराठी, कोई इंग्लिश, कोई पता नहीं कहाँ कहाँ की भाषाएं। बाबा उस भाषा की बात नहीं करता है, लेकिन संगम पर हम सब रूहानी स्नेह युक्त व्यवहार जो करते हैं, हमारी दृष्टि की भाषा को बाबा भी समझता है, भावनाओं की भाषा को, और हम सभी भी उस भाषा को समझ करके चलें। तो ये तीन बातें कि एक धर्म, एक राज्य, एक भाषा, और चार बातें जो बाबा हम सबको कहते हैं वो प्रैक्टिकल जीवन में संगम पर अनुभव होनी चाहिए। जब हमारे जीवन के अंदर वो चारों बातें आ जाएंगी तो सतयुग के अंदर वो नेचुरल हो जाएंगी। वो है सबसे पहले संगम युग पर बाबा अपने बच्चों को हेल्दी देखना चाहता है। हेल्थ, वो हेल्थ शारीरिक रूप से तो आज कितना ध्यान रखा जाता है, इम्यूनिटी बढ़ाई जाती है, ये करो, एक्सरसाइज करो, ये ऐसी ऐसी चीज़ें खाओ, बहुत सारे प्रयोग किए जा रहे हैं। शारीरिक हेल्थ के लिए बहुत दुनिया में हेल्थ कॉन्शियस लोग हो गए हैं और उसके लिए बहुत सारे प्रयास कर रहे हैं। लेकिन संगम युग पर बाबा ने हम सबको मानसिक हेल्थ, मन में कभी तनाव ना आए, मन कभी बीमार ना हो, मन में कभी व्यर्थ के तूफान ना आए, ऐसा हेल्दी एक एक ब्राह्मण आत्मा को संगम पर बनना है।
शरीर का कोई हिसाब किताब आ भी जाता है तो उसका प्रभाव हमारे मन पर ना आए। हम सब एवर हेल्दी बन करके रहें। अपने आप ये शरीर की बीमारियाँ, शरीर के हिसाब किताब आएंगे और ठीक हो जाएंगे। सतयुग के अंदर इसीलिए तन और मन सदा स्वस्थ है, दोनों पवित्र हैं। तो पहला हेल्थ का वरदान हम बाबा से संगम पर ले लें। और वेल्थ तो बाबा ने अविनाशी दी है, वो धन तो अपने आप आता है, आएगा। उसके लिए तो बाबा कहता है जितना जिसने संगम पर अपना तन मन धन बाबा के आगे अर्पित किया है, दिल से अर्पित किया है, ऐसे नहीं ऊपर ऊपर से किसी ने कहा है आप करो, हम देखा देखी करें, किसी के कहने से करें, तो बाबा क्या कहता है, कहने से करे वो, बिना कहे करे वो देवता, कहने से करे वो मनुष्य, और जो कहने से भी न करे उसके लिए तो बाबा फिर डैश लगा देता है। तो हम सब ध्यान दें कि जो भी बाबा ने हमें दिया है, हमने तो बाबा को भक्ति में यही कहा था, ये तन मन धन सब तेरा है। अब जब तेरा है तो मेरा क्या लागे। इसलिए बाबा को हमने अर्पित किया है, बाबा ने उसको शुद्ध बनाया है। और जो अविनाशी धन दिया है, ज्ञान धन, गुणों का धन, शक्तियों का धन, चरित्र का धन, एक एक बच्चे को संगम युग पर माला माल बनाया, धनवान बना दिया। तो ऐसे धनवान बच्चे बाबा के सदा इसी नशे में रहें कि हमारे जैसा धनवान दुनिया में कोई भी नहीं है। बिन कौड़ी बादशाह, दादी जानकी के शब्द याद होंगे, सफ़ेद कपड़े खीसा खाली और मैं विश्व की मालिक। तो हम सब पूरे विश्व के मालिक हैं। बाबा ने संगम युग पर सचमुच ऐसी स्टेज बना करके दी है जो अप्राप्त नहीं कोई वस्तु, अप्राप्त नहीं कोई शक्ति, अप्राप्त नहीं कोई खजाना, सब भरपूर है संगम पर। तो ऐसे सब कुछ प्राप्त हो गया। और सतयुग के अंदर इसके रिटर्न में बाबा कहता है जो इतना इस समय अविनाशी धन प्राप्त किया है, आप सतयुग के अंदर तो कुबेर के खजानों के मालिक बन जाओगे। तो हम सब के पास अविनाशी धन है और साथ साथ सदा है, सदा खुश नसीब हैं, खुश नुमा हैं, कभी भी खुशी गुम न हो। तो आज सतगुरु दरबार के अंदर गुरु पूर्णिमा पर ये संकल्प जरूर लेना, दृढ़ता का अंगूठा देना कि हमारी खुशी कोई भी व्यक्ति गायब नहीं कर सकता है, कोई भी परिस्थिति हमारी खुशी को छीन नहीं सकती। अगर ये दक्षिणा दे दिया ना, सदा खुश रह कर के, सदा हर्षित चेहरे से हम बाबा को प्रत्यक्ष कर सकते हैं।
हर्षित मुख चेहरा बाबा को बहुत प्यारा लगता है, सबको अच्छा लगता है। कभी भी गुस्सा भी आए ना, अगर कोई बात किसी को कहना भी हो तो थोड़ा मुस्करा करके कहना, अपने आप खुशी गायब नहीं होगी, सबको खुशी का अनुभव होगा, लहर आ जाएगी। तो हम सब बड़े खुश नसीब हैं जो बाबा ने हम सबको हेल्थ, वेल्थ और हैप्पीनेस का वरदान दिया है। और चौथी बात इसमें आती है होली, एवर होली। जो हम सब पवित्र जीवन जीते हैं ना, पवित्रता हमारा श्रृंगार है संगम युग पर। तो सातों बातें जो हमने सतयुग की अनुभव की हैं, जानते हैं सतयुग के अंदर ये सब कुछ होगा तब उसको स्वर्ग कहेंगे। तो ऐसी सदगति प्राप्त करने के लिए सतगुरु के दरबार में हमें संकल्प लेना चाहिए कि हम सदा हेल्दी रहेंगे, सदा वेल्दी रहेंगे, सदा हैप्पी रहेंगे और सदा होली रहेंगे। एक धर्म होगा, एक राज्य होगा, एक भाषा होगी। तो ऐसी सतयुगी दुनिया में चलने के लिए, इस सदगति प्राप्त करने के लिए हम सबको ये संकल्प पक्का करना है, श्रीमत सिर माथे, आज्ञाकारी बन करके रहें। बाबा कई प्रकार की शिक्षाएं देते हैं जब सतगुरु के रूप से, तो हम सब ध्यान दें। कहता है सतगुरु का निंदक ठौर न पाए। कभी भी कोई भी ऐसा कर्म न हो, इतना सभी पक्का करके रहना जो सतगुरु की कोई निंदा हो। हम निंदा कराते नहीं हैं, लेकिन अगर हमारी चलन ऐसी है, हमारा व्यवहार ऐसा है, तो लोग कहते हैं ये ब्रह्मा कुमारियों में ऐसा पढ़ाया जाता है क्या? आजकल वो समय नहीं रहा। पहला जो समय था उसमें कहते थे ब्रह्मा कुमारी संस्था ऐसी है, शायद इनके यहाँ ऐसा ज्ञान दिया जाता है जो घर घर के अंदर झगड़े हो जाते हैं। हमारी धारणाएं ऐसी थी, अगर पति पत्नी दोनों एक साथ एक ज्ञान नहीं ले रहे हैं, एक पहिया अलग है एक पहिया अलग है, तो ज़रूर है गाड़ी नीचे ऊपर होगी, चलने फिरने में तकलीफ़ होगी, टकराव की स्थितियाँ बनेंगी। लेकिन जो दोनों पहिया एक समान चले हैं वो तो घर आश्रम बन गए हैं, सुखदाई बन गए हैं, कहीं उसमें कोई तकलीफ़ है ही नहीं। तो हम सब बाबा के बच्चे अगर घर गृहस्थ में रहते हुए, प्रवृत्तियों में रहते हुए अपने घर को एक सुंदर आश्रम बना दें, जहाँ लोगों को आश्रय मिले, आराम मिले, तो मैं समझता हूँ हर एक को ये अनुभव होगा कि इतने तनावपूर्ण वातावरण के बीच में जहाँ पर आज एक घर चलाना मुश्किल हो रहा है, इनके घर में कोई टेंशन नहीं है, कोई कमी नहीं है, कितना संतुष्ट हैं, कितना प्रसन्नचित्त रहते हैं। इन्होंने तो अपने घर को एक सुंदर आश्रम बनाया हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि सतगुरु को प्रत्यक्ष करने के लिए, सतगुरु को प्रसन्न करने के लिए हम सबको अपनी चलन पर, अपनी व्यवहारिक जीवन पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। ये बहुत बड़ी दक्षिणा है सतगुरु की, क्योंकि उसका नाम बाला हो, उसका नाम रोशन हो, उसने जो हमें श्रेष्ठ मत दी है, श्री मत सिर माथे जो हम कहते हैं, उस श्री मत में कभी भी मन मत और पर मत ऐड नहीं करना। कई बार श्रीमत के अंदर अपने ढंग की बातें उठा करके हम सब अपनी मन की मत को ऐड कर लेते हैं, या दूसरे ने कह दिया अरे ऐसे कैसे होगा, बाबा तो कहता आठ ही पास होने वाले हैं, ये तो ड्रामा चल रहा है। बहुत सारी बातें बाबा की लेकर के कई बच्चे अलबेले हो जाते हैं, अपनी मत और पर मत का प्रभाव अलबेलेपन की नींद में सुला देता है। तो आज के दिन तो ये प्रतिज्ञा कर सकते हैं कि हम अलबेला नहीं बनेंगे, सदा चुस्त और मस्त रहेंगे। ज्ञान और योग की धारणा से हमारे जीवन के अंदर कभी भी कोई भी प्रकार से अलबेलापन, आलस्य और बहानेबाजी, ये तीनों बातों का ध्यान दान कर दो, ये गिफ्ट में दे दो बाबा को। सतगुरु बाबा को बोलो, बाबा आज से लेकर के ना हम अलबेले बनेंगे ना हम आलसी बनेंगे, क्योंकि आलस्य ऐसी चीज़ है। मैंने देखा कई बार मैं दो बजे तीन बजे का योग कराने के लिए संगठन में जाता हूँ, भट्टियाँ चल रही हैं, लोग बुलाते हैं योग कराने, पता नहीं क्या है, थोड़े लोग होते हैं जो बहुत अलर्ट हो करके अमृत वेले के महत्व को सामने रख करके योग करते हैं। कितना भी आप कमेंट्री दो, कितना भी आप जागृत कराने की कोशिश करो, एक मिनट दो मिनट के बाद वो फिर झूमने लगते हैं, वो नींद उनको ऐसे सताती है। मैं कहता हूँ कि क्या है आखिर ब्राह्मण जीवन के अंदर हम सबको इतनी प्राप्तियाँ बाबा करा रहा, ऊपर से झरना डाल रहा है सब शक्तियों का, और ये लोग कहाँ हैं, कौन सा इनको श्राप लगा हुआ है, किस प्रकार की अवज्ञाएं हैं जिसका बोझ होने के कारण आंखें नहीं खुलती। बोझ है, वो बोझ ऐसा है जो ऐसे आंखें बंद हो जाती हैं, ऐसे झूमने लगते हैं, जो बाबा की वो अमृत धारा जो बह रही है उसका अनुभव नहीं कर पाते। आलस्य एक बहुत बड़ा शत्रु है ब्राह्मणों का। जैसे काम क्रोध को बाबा कहता है नरक का द्वार है, ये शत्रु हैं, ऐसे ही ब्राह्मण जीवन में अगर किसी ने आलस्य को नहीं जीत पाया तो कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकता। इसलिए हम सबको बहुत अलर्ट बनना है और उसके लिए अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए चाहे भोजन में परहेज करनी पड़ती है, चाहे कुछ एक्सरसाइज करनी पड़ती है, ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन की कमी के कारण भी ऐसा कभी भी हो सकता है। कोई ऐसी बीमारियां हैं, ज़्यादा शुगर है, ज़्यादा इंग्लिश गोलियां खाते हैं तो वो भी असर करती हैं योग में या नींद में प्रभाव डाल देती हैं। लेकिन हम सब थोड़ा सा अटेंशन रखें कि ये प्राप्तियों का समय जब सतगुरु हमें श्रेष्ठ मत दे करके कहता, अमृत वेले मेरे से जो चाहिए वो ले लो। तो हम इस पर थोड़ा सा अंडरलाइन करें। जो सुस्त हैं, जो कोई बीमारी है, कोई कारण है, वो अलग बात है, लेकिन जो चुस्त हैं उनको तो मस्त होना ही चाहिए। उनको कभी भी ऐसा योग नहीं करना चाहिए जो वातावरण में नेगेटिविटी फैले, आलस्य का वातावरण फैल जाए। तो ये बात हम सब ध्यान दें। बाबा की सबसे पहली श्रीमत अमृत वेले को बहुत ऊंचे से श्रेष्ठ श्रेष्ठ बनाओ। फिर बाबा की मुरली को बहुत ध्यान से पढ़ो, सुनो, लिखो, अच्छा मंथन और चिंतन करो। जितना आप मुरली पर ध्यान देंगे ना, कई प्रकार की बीमारियों से मुक्त हो जाएंगे। सबसे बड़ी बीमारी है मन में व्यर्थ संकल्पों की उत्पत्ति होना, और व्यर्थ संकल्प जो बहुत सारे चलते हैं उसका कारण है मुरली को यथार्थ रीति से ग्रहण नहीं कर पाते। बुद्धि में पता नहीं कहाँ कहाँ से बातें आती हैं, चली जाती हैं। कल मैं अपने भ्राता जग ब्रजमोहन भाई के साथ बैठा था आधा पौना घंटा। हमने कहा भाई जी आपको क्या क्या संकल्प आते हैं, अभी तो बिस्तर पर हो, रेस्ट कर रहे हो, आपको बहुत अच्छे अच्छे विचार चलते होंगे, क्योंकि उनकी बहुत प्लानिंग बुद्धि है, बहुत सेवाएं प्लान में आती रहती हैं। तो उन्होंने बोलना शुरू किया, कहते हैं भाई आजकल जो है ना, रचयिता की जगह पर लोगों ने रचना से प्यार करना शुरू कर दिया। जैसे श्री कृष्ण से प्यार किया ना, श्री कृष्ण को ही भगवान माना, श्री कृष्ण को गीता का भगवान माना, रचयिता से जो प्राप्ति होनी थी उससे वंचित हो गए, रचना से मिलता तो कुछ नहीं है, भावना रखी क्योंकि वो आकर्षण करता है। ऐसे ही आजकल के लोग बहुत आकर्षण कर रहे हैं, रचयिता की बजाय अपनी ही बातें सुना सुना करके अपने में फंसा रहे हैं। लोग उस पर आकर्षित होते हैं। बहन जी बहुत अच्छी मुरली सुनाई, इन्होंने बहुत अच्छा सुनाया। कहते मैंने एक मुरली सुनी, बीस मिनट में ऐसे रट करके पढ़ करके उसने सुना दिया। आजकल मोबाइल में कितनी सारी, और जिसकी थोड़ी मीठी आवाज़ होती है उसको ही लोग सुनते हैं। बाबा क्या कह रहा है, बाबा की क्या बातें हैं, बाबा तो कहता है सुनाने वाला कोई भी हो, तुम तो बाबा को देखो, बाबा की मुरली सुन रहे हैं, उसकी बजाय उस आत्मा की मुरली सुनना चाहते हैं, देहधारियों में फंस रहे हैं, तो रचना से क्या मिलेगा। ऐसे बहुत मीठी मीठी रूह रियान उन्होंने मेरे साथ आधा पौना घंटा की। तो वर्तमान समय हम सब रचना की तरफ भटक रहे हैं, रचयिता को भूल रहे हैं। रचयिता तो गुप्त है, जान देख दिखाई नहीं देता। और अभी तो आजकल क्या चल रही है लहर कि अभी तो बाबा आना बंद हो गया ना, पार्ट ही पूरा हो गया। और इसके कारण कई लोगों को पता नहीं क्या हो रहा है, समझते हैं अभी बाबा मधुबन में नहीं आता, इधर आता उधर आता, कितनी मनमत की बातें चला रहे हैं।
बाबा जो हम सब का संरक्षक है, सतगुरु है, वो सतगुरु कभी भी अपने बच्चों की पालना नहीं करेगा क्या? और जब तक स्थापना का कार्य संपन्न नहीं हुआ तब तक बाबा कहीं इधर से उधर हो जाएगा क्या? हो ही नहीं सकता। ब्रह्मा बाबा भी सतयुग की स्थापना तक, जब तक प्रत्यक्षता नहीं हुई है तब तक वो आत्मा भी इस ड्रामा से बाहर नहीं जा सकती। हमारे साथ है, भले उसका साकार में आना रुक गया है रथ के कारण, तकलीफ के कारण, लेकिन बाबा की ऐसी छतरी हम सब के ऊपर छत्र छाया के रूप में है। कोई कहीं भी है, अगर वो अव्यक्त रूप में, अव्यक्त स्थिति में रह कर के बाबा को ऐसे देखता भी है। मैं तो कई बार अनुभव करता हूँ, जब साकार में दादी जी थी तो आप सबको मालूम है, दादी मुझे रोज़ बुलाती थी, रोज़ डायरेक्शन देती थी, आज मुझे बाबा ऐसे टच करा, आज ये करना चाहिए, आज ये करना चाहिए। पुरुषार्थ की कितनी लहरें उनके अंदर आती थीं और वो रोज़ मुझे बुला करके कुछ न कुछ लिखाते थे। अगर एक दिन भी मैं उनके पास न जाऊं तो कहती तुम कहाँ चला गया था, मुझे ऐसे ऐसे विचार आते हैं, ये लिखो, ये लिखो, ये भेजो। मैंने देखा दादी ने दो तीन साल नहीं लिखाया तो मुझे संकल्प चलते थे, बहुत संकल्प चलते। फिर भी दादी कहती थी तुम बहुत अच्छा लिखता है, बहुत अच्छा लिखता है, ठीक है, लिखते लिखता रहा। उसके बाद दादी जानकी जी ने बहुत अच्छी पालना दी, क्लासेज बहुत अच्छी कराई, लेकिन कहती थी जो दादी ने सिखाया है ना, जो डायरेक्शन उन्होंने साकार में दिए हैं वही चलेंगे, उसमें नवीनता, उसमें कोई एडिशन मैं नहीं करूँगी। अब नई नई बातें, नई नई सेवा की प्लानिंग कहाँ से हम करेंगे, कौन सी बातें लाएंगे जो हम सारे ब्राह्मण परिवार को साथ लेके चल सकें। मैं तो ऐसे करता हूँ, बाबा के कमरे में जाता हूँ, बाबा को ऐसे देखता हूँ, बस बाबा आपको जो कहना है ना, जो लिखाना है आप लिखा दो, जो आप बोलोगे मैं लिख दूँगा। बड़े अच्छे अच्छे अनुभव होते हैं। अब हम कह ही नहीं सकते कि बाबा नहीं है, बाबा का यज्ञ है, बाबा कितने बच्चे हैं, बाबा की सेवाओं का इतना बड़ा विस्तार हो रहा है, ऐसे सतगुरु हमें छोड़ करके जाएगा क्या? जब तक सबकी गति सदगति नहीं हुई है, जब तक सबको मुक्ति, जीवन मुक्ति नहीं मिली है, तब तक बाप, टीचर, सतगुरु कैसे अपना पार्ट रोक लेगा? ठीक है, उसका चौथा पार्ट अभी शुरू हो रहा है और वो हम सब देख रहे हैं, समझ रहे हैं कि अभी वो धर्मराज के रूप से अपना पार्ट बजा रहे हैं, बजाएंगे। क्योंकि सबके हिसाब किताब, जिन्होंने जो कर्म किए हैं, कर्मों की सज़ा तो मिलनी ही है, उससे तो कोई छूट नहीं सकता। तो उनका ये गुप्त पार्ट जो चौथा रूप है धर्मराज का, मैं समझता हूँ अभी प्रारंभ हुआ है। और कोई भी आत्मा इससे वंचित रहे, छुटकारा पाए, जिसने जो कर्म किए हैं, जिस प्रकार के कर्म किए हैं, चाहे वो ब्राह्मण बनने के बाद किए हैं, चाहे अज्ञान काल में किए हैं। हम तो देख रहे हैं आज जो ये बिना दृश्य, अदृश्य चीज़ फैली हुई है, दिखाई नहीं दे रही है, जिसकी कोई वैज्ञानिक अभी तक रिसर्च नहीं कर पा रहे हैं, पता ही नहीं चलता है कभी किस रूप में वार हो रहा है, कभी किस रूप में इस वायरस का। चलते चलते लोग गिर जाते हैं, शरीर छोड़ देते हैं, पता भी नहीं चलता है क्या मुझे हुआ है। थोड़ा सांस रुकने लगी, थोड़ा सा दिखाई दिया, कुछ बुखार आया और एक दो घंटे के अंदर शरीर छोड़ रहे हैं। इतना भय का वातावरण बना हुआ है चारों तरफ शहरों के बीच में। कारण क्या है? ये भय क्यों? मौत से भय क्यों? क्योंकि जिनकी हत्याएं हुई हैं, जिन पशुओं की, मूक प्राणियों की, पक्षियों की मार मार करके लोगों ने खाया, क्या उनको भय नहीं लगता होगा जब मारने जाते हैं? और वो भय का वातावरण इस वायुमंडल में फैल गया और उसके कारण आज मनुष्य मृत्यु से ही सबसे ज़्यादा भयभीत है। इसलिए मिलना नहीं, जुलना नहीं, बैठना नहीं। हम सब बाबा के बच्चे इन सब बातों से मुक्त हैं। भय तो नहीं है ना किसी को, सभी निर्भय हैं। सब बाबा की एक मत पर चलने वाले, श्री मत का पालन करने वाले पवित्र हैं, योगी हैं। और बाबा को सबसे अच्छा क्या लगता है? सतगुरु है ना, सतगुरु को सत्यता बहुत अच्छी लगती है। वो कहता है सच्ची दिल पर साहेब राजी। अगर सचमुच ये दक्षिणा हम सब दे दें बाबा को कि बाबा हम आपकी सच्ची दरबार में सच्चे रहेंगे, जरा भी झूठ का अंश न रहे। ये दादी कभी-कभी एक चैलेंज में कह देती थी, मैंने कभी झूठ नहीं बोला। बाबा इस समय हम सबको जो झूठ की परिभाषा बताता है वो बहुत गहरी परिभाषा बताता है। क्या है झूठ? देह अभिमान ही झूठ है। जो देह अभिमान में रहते हैं, जो अपने आप को देह समझते हैं, सबसे बड़ा झूठ तो यही है। हम सब सत्य स्वरूप में स्थित रहने का अभ्यास कर रहे हैं। आत्मिक स्वरूप में स्थित रहना ही सत्यता की धारणा है। और जब आत्मिक स्वरूप में हम स्थित रहते हैं तो बाबा के सामने जो हैं, जैसे हैं, स्पष्ट हैं, सच्चे हैं, साफ हैं। तो सच्चाई बाबा को बहुत प्यारी लगती है। सच्चे दिल पर साहेब राजी, कहता है साफ दिल मुराद हासिल। अगर कोई भी मुरादें हैं उन बच्चों की पूरी कर देगा, अगर उसके अंदर सफाई है, सच्चाई है, ईमानदारी है।
जो हूँ जैसा हूँ, ऐसे नहीं सिर्फ कमियों का ही वर्णन करते रहो, बाबा मेरी कमी ये है, मेरी कमी ये है। हाँ, आज भी बाबा ने कहा अगर कमियों को ज़्यादा वर्णन करोगे ना तो कमियां निकलेंगी नहीं, वो आती जाएंगी। दूसरों की कमियों पर भी ध्यान दोगे तो कमियां आपके अंदर धारण हो जाएंगी। इसलिए विशेषताओं का वर्णन करो। हम सब भी ध्यान दें, कमियां तो अपने आप ख़त्म हो जाएंगी अगर हम विशेषताओं पर ध्यान देंगे। एक दूसरे की विशेषता देखने का चश्मा पहन लो। एक बार बड़ी रमणीक मुरली बाबा की चली थी कि देखो चश्मा की मजबूरी भी है और चश्मा पहनने का फैशन भी है। अभी तो फैशन ख़त्म हो गया, लेकिन रंग बिरंगी चश्मे पहनना, फैशन करना चश्मे पहन करके, और साथ साथ मजबूरी है, पढ़ाई आँखों से कम दिखता है, कोई कारण है तो उसके लिए भी चश्मा पहनना पड़ता है। तो बाबा कहता है जब चश्मा पहनने के लिए मजबूरी या फैशन है तो ये चश्मा क्यों नहीं पहन लेते हो? हरा पहनोगे तो हरा हरा दिखाई देने लगेगा, लाल पहनोगे तो लाल लाल दिखाई देने लगेगा। आप सब की विशेषता देखने का चश्मा पहन लो, कमियां देखो ही नहीं, उसकी कमियां अपने आप ख़त्म हो जाएंगी। अपनी भी सिर्फ कमियां देख करके कभी दिल शिकस्त नहीं हो जाना। ब्राह्मण आत्माओं की बहुत बड़ी बीमारी कभी-कभी ये दिखाई देती है, बड़ी जल्दी निराश हो जाते हैं, दिल शिकस्त हो जाते हैं, अपनी विशेषताएं ध्यान पर ही नहीं रखती। अरे जब भगवान ने मुझे चुना है, जब हम कहते हैं हम सतगुरु के सच्चे बच्चे बन गए हैं, हमारा बाप वो है, टीचर वो है, सतगुरु वो है, वो हमें पढ़ा रहा है, वो हमें हर प्रकार से गाइड कर रहा है, वो हमारी पालना कर रहा है, तो फिर निराश और उदास क्यों होते हैं? जिसका साथी स्वयं भगवान, जिसका साथी सर्वशक्तिमान, हजार भुजाओं वाला जिसके साथ है, उसको कभी निराश होना चाहिए, दिल शिकस्त होना चाहिए, छोटी दिल करनी चाहिए। इसलिए बाबा कहता है छोटी दिल ये हार्ट की बीमारी है। हार्ट जैसे जब ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाता है ना, या कहीं पर कोई गांठ हो जाती है नसों में, सर्कुलेशन नहीं पहुंचता है, कोलेस्ट्रॉल हाई हो जाता है, तो अपने आप में हार्ट में दर्द पड़ जाता है, हार्ट की बीमारी शुरू हो जाती। ऐसे ही अगर इस ब्राह्मण जीवन के अंदर उमंग नहीं है, उत्साह नहीं है, खुशी नहीं है, नशा नहीं है, तो ये जो ब्लड की सर्कुलेशन है ना, उमंग और उत्साह की, वो ब्लॉक होने लगती है, ब्लॉकेज आ जाती है। और इस ब्लॉकेज के बाद ही हार्ट की बीमारी, दिल शिकस्त की बीमारी शुरू होती है। तो हम सब आज के दिन ये शुभ संकल्प लें कि हम कभी भी न निराश होंगे न उदास होंगे, और साथ-साथ कभी अहम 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 और बहम में भी नहीं आएंगे, क्योंकि अहम और बहम की बीमारी भी बहुत कैंसर की बीमारी है, वो तो बहुत नुकसान करती है, वो गांठ बना देती है। अगर कोई ने उसको नहीं पूछा, कोई ने उसकी खातरी नहीं की, कोई ने सेवाएं की हैं, कभी ओम शांति किसी ने प्यार से नहीं की, तो उसको लगता है कि मेरी क्या कदर है। अंदर अंदर उसकी गांठें बन जाती है अहम की, अहंकार की। तो हम सब इन बीमारियों से बच कर के एकदम स्वस्थ रहें। संगम के पूरे फायदे हम सतगुरु के साथ रह कर के प्राप्त करें। सदगति तो करना ही है उसको, अभी सदगति दाता हमारा बाप बन गया, उसके लिए हमें कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए हम सब गुरु दक्षिणा क्या देंगे? दृढ़ता संपन्न संकल्प करो कि बाबा हम आज के दिन से संकल्प करते हैं, हम एक वृत्ता हो करके रहेंगे, वृत्ति में भी कोई देहधारी हमें नहीं खींचेगा, तब तो कहेंगे ये संकल्प पक्का है, दृढ़ संकल्प है। मरेंगे मिटेंगे लेकिन अपने मार्ग से हटेंगे नहीं, कुछ भी हो जाए। कभी निराश नहीं होंगे, उदास नहीं होंगे, दिल शिकस्त नहीं होंगे, कभी अहम और बहम में नहीं आएंगे। हम आपके सच्चे पक्के बच्चे बन करके रहेंगे। ये सतगुरु के दरबार में अगर संकल्प कर लेंगे तो बता क्या करेगा वो, हमारे सिर पर ऐसे हाथ रख देगा, तथास्तु हो जाएगा। कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं। बाबा को सच्चाई इतनी पसंद है, सच्चे दिल से संकल्प किया, बाबा हजार गुना मदद करने के लिए बंधा हुआ है, वरदान के रूप में, आशीर्वाद के रूप में। कई बार कहता है बच्चे तुम मांगते क्यों मेरे से, बाबा कुछ आशीर्वाद कर दो, कृपा कर दो, वरदान दे दो। अरे बच्चे तुम तो मालिक हो, मालिक। मालिकों को कभी मांगने की ज़रूरत नहीं है। बालक सो मालिक हो, तुम बालक बने हो तो मालिक हो गए। इसलिए बाबा से कभी कुछ मांगना नहीं। ऐसे आज्ञाकारी, ऐसे सपूत, ऐसे लायक बन जाएं जो बाबा अपने आप आशीर्वाद का हाथ मेरे सिर पर रख ले। उस गुरु से आशीर्वाद लेने के लिए बड़ा अच्छा काम करते हैं, एक उसके चरण छू लेते हैं, और चरण छुएगा तो नेचुरल उसका हाथ सिर पर आ जाएगा। इसीलिए शायद चरण छूने की परंपरा भक्ति मार्ग में चलाई गई कि उसका हाथ तो सिर पर आएगा और हाथ गुरु का पड़ जाए, बाकी क्या चाहिए। हमारे सिर पर तो सदा सतगुरु का हाथ है, ऐसे हाथ रखा हुआ है ना सबके सिर पर। अनुभव करो, रोज अमृत वेले ऐसे अनुभव करो, बाबा ने अपना बृहद हस्त, वरदानी हस्त, दुआओं का हाथ मेरे सिर पर रखा हुआ है। वो तो छतरी के रूप में हाथ है हमारे पास, वो दुआएं, वो छतरी हमारे सिर से उतरती ही नहीं है। तो हम सब अगर बाबा के ऐसे सच्चे बच्चे हैं, आज्ञाकारी बच्चे हैं, कभी भी कोई कर्म से उसकी निंदा नहीं कराते हैं, सिर माथे श्रीमत है, तो मैं समझता हूँ बाबा की दुआओं का, सतगुरु की आशीर्वाद का, उनकी कृपा का हाथ हमारे सिर पर है। तो सभी आज के शुभ दिन पर संकल्प करना, मुझे गुरु दक्षिणा के रूप में एक रस, एक मत, एक एक वृत्ता, एक बल, एक भरोसा, ऐसी दक्षिणा देनी है। ऐसा एक वृत्ता बन करके, एक रस स्थिति बना करके, एक मत हो करके हम चलेंगे तो बाबा हमारे ऊपर सदा आशीर्वाद की दुआओं की वर्षा करते रहेंगे। तो आज के दिन की हम सब बाबा के बच्चे सतगुरु से ऐसी आशीर्वाद लें और जो कुछ है बाबा तेरा ही है, मेरा क्या है। तन मन धन समय संकल्प श्वास शक्ति जो दिया है ये सब तेरे लिए ही है। सब बाबा की सेवा में सफल हो जाए, कुछ भी निष्फल ना हो, कुछ भी इधर उधर न चला जाए। जब संपूर्ण निश्चय है तो संपूर्ण बलिहार, एक बाबा दूसरा न कोई। तो ऐसी आज के दिन का शुभ संकल्प करके हम सब बाबा की दुआओं का, उनकी कृपा का, उनकी आशीर्वाद का अनुभव करते चलेंगे। ठीक है, ओके। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। लेफ्ट वाला ना।
हाँ ये इस तरफ।